Hello guys, welcome back to my channel. आज हम डिस्कस करेंगे उस्ताद bade gulaam ali khan जी के जीवन परिचय। तो चलिए अपना टॉपिक स्टार्ट करते हैं। आप इसको अलग अलग पैराग्राफ्स में भी लिख सकते हो, जैसा मैंने ये लिखा हुआ है, नहीं तो आप एक साथ भी पूरी जीवन परिचय को लिख सकते हो। अगर मैं आपको बता दूं, आपका मैक्सिमम जीवन परिचय मतलब 1.5 पेज का होना चाहिए, मतलब ये 1 पेज और ये हाफ इतना होना चाहिए, आपको नंबर अच्छे मिल जाएंगे। लेकिन मैं आपको मैक्सिमम कंटेंट दे रही हूँ, आप इसमें से अपने अकॉर्डिंग कट करके भी लिख सकते हैं। ये कंटेंट मैंने आपकी बुक संगीत आनंद से लिया है, तो आप वहां जाके टैली भी कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम लिखेंगे जन्म परिचय। उस्ताद bade gulaam ali khan का जन्म पिता अली बख्श खां के घर 2 अप्रैल 1902 को पाकिस्तान में हुआ। मतलब कहाँ पैदा हुए थे? पाकिस्तान में। ये आपके सिलेबस की सबसे इंटरेस्टिंग biography है। देखते हैं कहाँ पे पैदा हुए थे, कब पैदा हुए थे। 2 अप्रैल 1902 को पाकिस्तान में हुआ था। इनके पिता का नाम भी आपको अच्छे से याद रखना है, अली बख्श खां। अब इनके पिता उस समय के जाने माने सारंगी वादक और गायक थे। मतलब उनके पिता को सारंगी बजानी आती थी और वो अच्छे गायक भी थे। इन्होंने संगीत की शिक्षा पहले अपने चाचा काले खां से ली, जो अच्छे गायक थे। सबसे पहले उन्होंने शिक्षा कहाँ से ली थी? याद रखना आपको, काले खां अपने चाचा जी से ली थी, जो कि अच्छे गायक थे। कुछ समय बाद इनकी मृत्यु हो गई, मतलब इनके चाचा की। फिर bade gulaam ali khan अपने पिताजी से शिक्षा लेने लगे। इन्होंने अपने पिताजी को से सारंगी भी सीखी। तो मैं होप करती हूँ आपको जन्म परिचय अच्छे समझ आया होगा। अब हम देखते हैं प्रगति। प्रगति मतलब इनकी संगीत की दुनिया में कैसे आगे बढ़े। सारंगी से इनको अच्छी आमदन होने लगी, मतलब सारंगी आगे तो उनसे अच्छी कमाई होने लगी और घर का खर्च भी बढ़िया चलने लगा। सारंगी के साथ साथ इन्होंने अपने गायन से पंजाब के लोगों को काफी, काफी प्रभावित किया। मतलब पंजाब के लोग बहुत ज्यादा खुश थे इनके गायन से। कुछ समय बाद आप अपने पिताजी के साथ गायन सीखने मुंबई आए। कुछ समय बाद कहाँ पे आ गए ये? मुंबई में। थोड़ी देर बाद वापस लाहौर आ गए। तब तक इनकी प्रसिद्धि काफी बढ़ गई थी। कहाँ गायन सीखने, मतलब कुछ समय बाद कहाँ आए थे? मुंबई में आए थे और फिर वापस लाहौर में चले गए। सन 1945 में महात्मा गांधी जी ने इनको प्रशंसा पत्र लिखा। ये लाइन important है। 1945 में महात्मा गांधी जी ने इन्हें प्रशंसा पत्र लिखा। 1946 में आकाशवाणी से इनके प्रोग्राम प्रसारित होने लगे। अब हम देखते हैं नेक्स्ट पैराग्राफ, जो कि है गायन। आप रियाज करने पर बहुत जोर देते थे, मतलब ये बहुत ज्यादा रियाज करते थे। कहते हैं कि आप 20 घंटे रियाज किया करते थे, मतलब एक दिन में 20 घंटे रियाज किया करते थे। आप कानून नामक साज बजाते थे। कौन सा? कानून नामक। अपना रियाज इसी के साथ ही करते थे। 1947 के विभाजन के बाद आप भारत छोड़कर कराची पाकिस्तान में रहने लगे। ये लाइन important है कि 1947 में विभाजन हुआ था जब, उसके बाद वो कहाँ पे रहने लगे? कराची पाकिस्तान में। परंतु कभी कभी संगीत सम्मेलनों में भाग लेने के लिए भारत आ जाया करते थे, किंतु पाकिस्तान में इनका मन नहीं लगा। भारत सरकार के विनती करने पर आप मुंबई से पक्के तौर पर रहने लगे। तो मतलब भारत सरकार ने इन्हें विनती की तो ये मुंबई में पक्के तौर पर रहने लगे।
आपका गाने का तरीका साधारण और लयात्मक था। अब हम गाने का तरीका बता रहे हैं कि कैसा गाते थे, साधारण और लयात्मक, मतलब सुर में गाते थे। सन 1960 में आपने फिल्म मुगले आजम में तानसेन के रोल में गाकर खूब वाहवाही लूटी। अब हम देखते हैं गायन के बिना रह नहीं सकते थे। आप गायन के बिना नहीं रह सकते थे। स्वरों पर पूरा पूरा अधिकार था इनका। आप मुश्किल से मुश्किल स्वर समूह बड़ी आसानी से गा लेते थे तो सुनने वाले भी दांतों तले उंगलियां दबा लेते थे। मैं होप करती हूँ आपको गायन अच्छे से समझ आ गया होगा। ये बहुत ईजी पैराग्राफ था। हम देखते हैं शारीरिक परिचय। शरीर से आप पहलवान लगते थे। बंद मोरी का पजामा पाते थे, काली टोपी होती थी सिर पे, बड़ी बड़ी मूछें रखते थे। आप बहुत सरल और मिलनसार स्वभाव के थे। अब हम इनकी बीमारी के बारे में पढ़ते हैं। इन्हें कौन सी बीमारी हुई थी? 1960 के आसपास ही इनको लकवा हो गया था। जितना पैसा था सब खर्च हो गया। फिर महाराष्ट्र सरकार ने इनको 5000 रुपये आर्थिक सहायता प्रदान की। कुछ समय बाद ठीक होकर फिर प्रोग्राम देने लगे थे। भारत में कहीं भी संगीत प्रोग्राम होता तो खान साहब को ही बुलाया जाता था। देखते हैं इनका निधन कैसे हुआ। फिर उसके बाद उनकी एक लंबी बीमारी हुई। उसके बाद फिर लंबी बीमारी के बाद आप 25 अप्रैल 1968 को दुनिया को अलविदा कह गए। तो मैं होप करती हूँ आपको ये जीवन परिचय अच्छे से समझ आ गया होगा। तो प्लीज इस वीडियो को एक लाइक कर दें और मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। और आने वाले टाइम में अगर आपको कोई भी वीडियो चाहिए तो नीचे कमेंट डाउन जरूर कर दें। Thank you.